तो जैसा कि मेरी लास्ट वीडियोस में आपने देखा कि pan card का फॉर्म कैसे भरते हैं और उसमें डॉक्यूमेंट्स अपलोड कैसे करने हैं, तो इस वाले वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि अगर आपने कोई करेक्शन वाला pan card form CSC से भरा है और वो आपका होल्ड में चला गया है, मतलब अगर आपका वो pan card का फॉर्म under objection आ गया है तो वो किस वजह से आया है और उसको कैसे आपको रिजॉल्व करना है। और एक चीज़ मैं और बता दूं आपको कि अगर आप कोई pan card correction का फॉर्म भरने जा रहे हैं तो उससे पहले आपके पास एक biometric device सिस्टम में कनेक्ट होनी चाहिए। वजह उसकी ये होती है कि अगर आप कोई pan card का फॉर्म भरते हैं तो हो सकता है कभी-कभी उसमें बायोमेट्रिक ऑथेंटिकेशन मांग लिया जाता है। जी हाँ, और ये मैं बता दूं कि जैसे कोई pan card में अगर आप डेट ऑफ बर्थ का करेक्शन करते हैं तो मोस्टली डेट ऑफ बर्थ वाले में ही आधार कार्ड का ऑथेंटिकेशन मांगते हैं, जिसके आपको मॉर्फो डिवाइस या कोई भी जो आप यूज़ करते हैं उससे आप ऑथेंटिकेट उसको कर सकते हैं। और दूसरी चीज़ मैं बता दूं और कि अगर आप अपना नाम चेंज करते हैं pan card में या अपने फादर का नेम चेंज करते हैं तो हो सकता है वो clear हो जाए, कोई परेशानी ना आए, पर मोस्टली केसेस में वो under objection आ जाता है जी, और उसमें मांग लिया जाता है Gazetted ऑफिसर का लिखा हुआ। तो अगर आप पास ये है, आप पास डॉक्यूमेंट्स ये प्रोवाइड कर सकते हैं, या अगर आपका कस्टमर ऐसा है कि वो Gazetted ऑफिसर का लिखा हुआ ला सकता है तो आप प्लीज़ ये वाला फॉर्म भरें। पर अगर आपका कस्टमर नहीं कैपेबल है, Gazetted ऑफिसर का लिखा हुआ ला सकता है, तो प्लीज़ आप पास कोई फॉर्म अगर आता है pan card का जिसमें फादर नेम या नेम करेक्शन करना है तो आप बेहतर है उसको ऑफलाइन के ज़रिए ही भरें, क्योंकि CSC में अगर आप ये फॉर्म भरेंगे तो मे बी पॉसिबल आपको दिक्कत हो सकती है। तो वो दिक्कत क्या आती है मैं अब इस वीडियो में आपको पूरा बताऊंगा और बहुत ही शॉर्ट ये वीडियो में बताऊंगा आपको, स्टेप बाय स्टेप फॉर्म पूरा भरा हुआ है, कोई ऐसी बात नहीं है, परेशानी नहीं है। आप बस इस वीडियो में जुड़े रहिए और लाइक और सब्सक्राइब और शेयर इस वीडियो को ज़रूर करिएगा, क्योंकि बहुत से हमारे भाई लोग हैं जो अक्सर पैन ऑब्जेक्शन में फंस जाते हैं और उन्हें यही नहीं पता होता है कि ये वाला मेरा फॉर्म फंसा क्यों हुआ है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो पहले हमने नॉर्मली CSC में आपका लॉगिन करा, मैंने एक फॉर्म पहले से भरा हुआ है और मैं उसका नंबर निकाल दूं। ये मैंने इनका कॉपी करा और ये इनका पैन एडिट करा मैंने।
अब ये देखिए, मैंने इनका जो pan card था इसमें मैंने इनका नाम, इनके फादर का नेम और डेट ऑफ बर्थ करेक्शन करी थी तीनों। ये देखिए, ये है इनका डेट ऑफ फादर का नेम, इनका डेट ऑफ बर्थ, सब कुछ करेक्शन करना था। देखिए, और फोटो और साइन वाला जो कॉलम होता है वो ऑटोमेटिक उठा लेता है। ये देखिए, और मैंने इनके फादर चेंज में इनका वोटर कार्ड लगा दिया था। फादर चेंजेस में मैंने इनका वोटर कार्ड लगा दिया था और मैंने वोटर कार्ड अटैच भी किया था। ये मैंने सबमिट कर दिया इसको। ये देखिए आपका जिस जिसमें टिक लगा हुआ है कॉलम में वो चेंजेस मुझे करने हैं। आप pan card फॉर्म अगर भरते हैं करेक्शन वाला तो आपको ये बात पता होगी कि जो आपको कॉलम करेक्शन करना है सिर्फ उसमें ही टिक लगाना है, ठीक है। जैसे अगर आपको नाम करेक्शन करना है तो आपने नाम वाले कॉलम में टिक लगा दिया, और फादर नेम नहीं करना है, जो भी आपको कॉलम टिक करना है वही करेक्शन होगा, ठीक है। तो ये मैंने इनका फ्रंट बैक कर लिया है और मैं करने के बाद पूरा इसको कंपाइल मैंने पूरा कर दिया था। ये देखिए, मैं आपको पूरा दिखाई दे रहा हूँ। ये करने के बाद मैंने इसको लॉग आउट कर दिया, क्योंकि पेपर थोड़ा ये स्कैनिंग और ये सब करने में लगता है थोड़ा टाइम, इसकी वजह से पेज एक्सपायर हो जाता है। तो ये देखिए, अब मेरा वो सब डॉक्यूमेंट मैंने प्रिपेयर कर लिए हैं और डायरेक्ट मैंने लॉगिन कर लिया है। डॉक्यूमेंट प्रिपेयर कैसे करना है जैसे मैं आप लोग को वीडियोज़ में बता चुका हूँ। तो मैं डायरेक्ट अब डॉक्यूमेंट्स अपलोड में आता हूँ। डॉक्यूमेंट्स कैसे बनाने हैं ये सब लास्ट वीडियोज़ में आप लोग को पता हुआ है। ये देखिए, मैंने आकर के इनके डायरेक्ट डॉक्यूमेंट्स अपलोड करना शुरू कर दिए। <coughs> ये देखिए, ये थर्ड नंबर पर जो है, एक बात याद रखिएगा आप लोग बस कि अगर करेक्शन वाला फॉर्म आप भर रहे हैं तो आप biometric device एक रखिएगा अपने पास, और कस्टमर से ये बोल भी दिएगा कि उनके कोई जानने वाला है जो Gazetted ऑफिसर है, क्योंकि अगर Gazetted वाला मामला फंसता है तो फिर ये कस्टमर को ही अरेंज करना पड़ेगा, और अगर आप वो अरेंज नहीं करता है तो फिर ये आपका फॉर्म पड़ा ही रहेगा, ये पड़ा रहेगा और वो पड़े पड़े कुछ उसका रिफंड नहीं आता है। तो बेहतर यही है कि या तो आप करें, या अगर आपको लगता है कि वो प्रॉब्लम करेगा तो फिर आप उसको ऑफलाइन के ज़रिए ही भरें।
ये आपकी फ़ीस कट जाएगी इसमें, क्योंकि मैंने ये फॉर्म जो भरा था इसमें प्रॉब्लम ये आई थी। मैंने आपको दिखाया कि इनका फादर नेम करेक्शन था, सब कुछ था, तो इसमें इनका एक प्रॉब्लम आ चुका है। ये देखिए इनका ये प्रॉपर मैच हो गया है पूरा। और एक चीज़ मैं फिर से रिपीट कर दूं कि करेक्शन का जो ऑब्जेक्शन आता है ये ज़्यादातर फादर नेम चेंज करने पर ही आता है। आप नेम चेंज करो, डेट ऑफ बर्थ चेंज करो, इशू नहीं आता है। इशू कब आता है? जब आप फादर नेम चेंज करो। अक्सर आपका मामला उसमें ही फंसता है। तो फादर नेम चेंज करने वाले जो pan card आए वो ज़रा आप सोच समझ के लें। देखिए ये देखिए आपका मैंने लिया था pan card इनका, और इसमें देखिए ये देखिए इसमें मैंने इनका जो नाम ऑफ सब कुछ चेंज कर, इसमें देखिए इन्होंने Gazetted ऑफिसर वाला मांग लिया। और ये देखिए Gazetted ऑफिसर लिखा हुआ है कि उनका लिखा हुआ मुझे चाहिए होगा। और इसके ऊपर वाला जो है ये डेट ऑफ बर्थ वाला था, डेट ऑफ बर्थ मैंने चेंज की थी इनकी, तो ये इनका मामला फंस गया यहाँ पर। तो इसमें मुझे कोई दिक्कत नहीं है, खैर मैं इनको बुला करके इनके बायोमेट्रिक कर लूँगा, डेट ऑफ बर्थ वाला कॉलम clear हो जाएगा। जो नीचे वाला मामला फंसता है Gazetted ऑफिसर वाला, ये थोड़ा मामला फंस जाएगा। तो डॉक्यूमेंट्स ये भी मैं अरेंज कर लूँगा, उनसे करवा लूँगा। तो आप लोग से मैं ये एक बात बता दे रहा हूँ, शेयर कर दे रहा हूँ, नाम वाला हो कॉलम, डेट ऑफ बर्थ वाला कॉलम हो, कोई दिक्कत नहीं, आप कर लो। लेकिन जिनमें फादर नेम वाला कॉलम जो आता है उसमें थोड़ा ध्यान दिएगा। तो I hope video आप लोग को समझ में आ गया होगा। <clears throat> कोई भी परेशानी हो, दिक्कत हो, आप प्लीज़ कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो मुझसे। And thanks a lot for watching this video.